ओम गण श्री महागणेशाय नमः। जय शिव शंकर। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव को अत्यधिक प्रिय है। इस दिन भोलेनाथ का सच्चे मन से स्मरण करने मात्र से ही भोलेनाथ प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों के कष्टों को दूर करते हैं। मान्यताओं के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव का पूजन करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है और पूरे साल भर भगवान शिव के व्रत और पूजन करने का पूर्ण फल प्राप्त हो जाता है। महाशिवरात्रि के दिन भक्त भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए भगवान शिव माँ पार्वती की कृपा प्राप्त करने के लिए व्रत भी रखते हैं। इस व्रत को व्रतराज कहा जाता है। महाशिवरात्रि का व्रत करने से जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर होती है और भोलेनाथ की कृपा से जीवन में खुशियां आती हैं। महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए स्नान कर भोलेनाथ का अभिषेक अवश्य करें। वैसे तो जल से अभिषेक कर सकते हैं, लेकिन पंचामृत से अभिषेक करने से सब सुखों की प्राप्ति होती है और कष्टों से छुटकारा मिलता है। पंचामृत के लिए आप एक पात्र में कच्चा दूध डालें। दोस्तों ध्यान रखें, आपको उबला हुआ दूध नहीं डालना, कच्चा दूध लेना है और दूध में शुद्ध घी और दही मिलाना है। इसके साथ ही थोड़ी शक्कर और शहद भी मिलाएं। अब इसमें आवश्यकता अनुसार पानी मिलाएं और इस तरह पंचामृत तैयार करें। अब आप इस पंचामृत से भोलेनाथ का अभिषेक करें। हो सके तो भोलेनाथ के मंदिर जाकर भोलेनाथ की शिवलिंग का अभिषेक करें। ऐसा करने से कई गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। शिव पुराण के अनुसार महाशिवरात्रि पर भगवान शिव शिवलिंग के रूप में प्रकट हुए थे, इसलिए आज के दिन भगवान शिव के शिवलिंग का पूजन करना बहुत ही शुभ और मंगलकारी होता है। अगर मंदिर ना जा सके तो अपने घर पर ही भोलेनाथ की प्रतिमा का पंचामृत से अभिषेक करें। भोलेनाथ के जो भक्त गृहस्थ हैं उन्हें भगवान शिव के पूरे परिवार का पूजन करना चाहिए, यानी कि भगवान श्री गणेश, भगवान शिव, माँ पार्वती के साथ ही भगवान कार्तिकेय और नंदी जी का पूजन भी अवश्य करें। ऐसा करने से परिवार में खुशियां आती हैं, प्रेम बढ़ता है और सुख समृद्धि भी बनी रहती है। दोस्तों, आज के दिन भोलेनाथ का पंचामृत से अभिषेक करने के साथ ही पंचामृत का भोग भी भोलेनाथ को चढ़ाया जाता है।
आज के दिन भोलेनाथ को पंचामृत का भोग अवश्य ही लगाएं, लेकिन ध्यान रखें इस पंचामृत में आपको तुलसी पत्र नहीं डालना, क्योंकि भोलेनाथ के पूजन में तुलसी जी का इस्तेमाल नहीं किया जाता। भोग लगाने के पश्चात अब आप भोलेनाथ का यथाशक्ति पूजन करें। आप शिव पुराण का पाठ भी कर सकते हैं। अगर आप संतान सुख से वंचित हैं तो आपको आज के दिन रुद्राष्टक का पाठ अवश्य करना चाहिए। अगर आपको कोई रोग है या बार-बार दुर्घटना होती रहती है या आप ग्रह दोष से पीड़ित हैं तो आप महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करें। आप भोलेनाथ के ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। महिलाएं नमः शिवाय मंत्र का जाप करें या आप शिव चालीसा का भी पाठ कर सकते हैं। इस तरह भगवान शिव का पूजन करने के पश्चात दोस्तों, आपने भगवान जी को जो पंचामृत का भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में अपने परिवार सहित ग्रहण करें। दोस्तों, भगवान शिव को लगाया गया यह भोग प्रसाद के रूप में ग्रहण करने से भोलेनाथ की कृपा से मनचाहा वरदान प्राप्त होता है, रोग और कष्ट दूर होते हैं। भोलेनाथ की कृपा से पापों का नाश होता है और जीवन में खुशियां आती हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर भोलेनाथ का अभिषेक करने के साथ ही भोलेनाथ को बेलपत्र, आग, धतूरा, भांग अवश्य ही अर्पित किए जाते हैं। लेकिन इनके साथ एक और चीज है जो अवश्य अर्पित की जाती है, वह है बेर। आज के दिन भोलेनाथ को कोई और फल अर्पित किया जाए या ना किया जाए, लेकिन बेर अर्पित करना अति आवश्यक है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार आज के दिन भोलेनाथ को बेर अर्पित करने से भोलेनाथ अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। महाशिवरात्रि पर बेर के बिना भी पूजन अधूरा रहता है, इसलिए आप आज के दिन भोलेनाथ को बेर अर्पित कर भोलेनाथ का पूजन करें और पूजन के पश्चात इन बेर को प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से भगवान शिव मां पार्वती की कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि भोलेनाथ की शिवलिंग पर जो बेर अर्पित किए गए हैं आपको वो नहीं खाने, क्योंकि भोलेनाथ की शिवलिंग पर चढ़ाया हुआ प्रसाद ग्रहण नहीं करना चाहिए। आपने अपने मंदिर में भोलेनाथ को जो भोग लगाया है बेर का, आप उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। दोस्तों, बेर के अलावा एक अन्य चीज का भोग भी आपको भोलेनाथ को अवश्य ही लगाना चाहिए और वह चीज है खीर। जी हाँ दोस्तों, खीर भोलेनाथ को अत्यधिक प्रिय है। आज के दिन आपको पूरे शिव परिवार को खीर का भोग अवश्य ही लगाना चाहिए, लेकिन ध्यान रखें इस खीर में आप केसर ना डालें। यह खीर सफेद रंग की ही रखें और इसमें इलायची कूटकर अवश्य ही डालें। खीर का भोग लगाकर पूरे शिव परिवार का पूजन करें।
और फिर पूजन के पश्चात इस खीर को प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से भगवान शिव मां पार्वती के साथ ही उनके पूरे परिवार का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही चंद्रदेव भी प्रसन्न होते हैं। शिव परिवार और चंद्रदेव की कृपा से घर परिवार में आपसी रिश्ते मजबूत होते हैं, रिश्तों में मिठास आती है, दाम्पत्य जीवन भी मधुर बनता है और घर में सुख शांति का माहौल रहता है। घर में सुख समृद्धि बनी रहती है और कष्टों से भी छुटकारा मिलता है। चंद्रदेव से संबंधित दोष भी दूर होते हैं। दोस्तों, अगर आपने महाशिवरात्रि का व्रत रखा है तो आपको सवा के चावल, जिन्हें व्रत के चावल कहा जाता है, उनकी खीर बनानी है। अगर आपने व्रत नहीं रखा तो आप सादा चावल की भी खीर बना सकते हैं। अगर आप खीर ना बना पाए तो खीर के स्थान पर आप दही में थोड़ी शक्कर या बूरा डालकर इसका भी आप भोलेनाथ को भोग लगा सकते हैं। दोस्तों, शिव परिवार के प्रसाद स्वरूप इस खीर को ग्रहण करने से पूरे शिव परिवार की कृपा प्राप्त होती है और मनचाहा वरदान मिलता है। दोस्तों, महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव को समर्पित है। आज के दिन आप कुछ भी ग्रहण करने से पहले उस चीज का भगवान को भोग लगाएं। आप फल ग्रहण करें या भोजन ग्रहण करें, पहले उसका भगवान को भोग लगाएं और उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से कष्टों से छुटकारा मिलता है और भोलेनाथ की असीम कृपा प्राप्त होती है। आज के दिन केवल सात्विक भोजन ही ग्रहण करें। मीट, अंडा के अलावा प्याज लहसुन का सेवन भी आज के दिन भूलकर भी ना करें। साथ ही व्रत रखने वाले भक्त आज के दिन सरसों के तेल का सेवन भी ना करें और ना ही नमक खाएं। आप व्रत का नमक खा सकते हैं। इस व्रत में अन्न भी नहीं खाया जाता। अन्न जैसे कि गेहूं, मक्का, बाजरा, चावल, सभी प्रकार की दालें, राजमा इत्यादि। अधिकतर लोग महाशिवरात्रि के व्रत में एक गलती करते हैं और वह है दूध का सेवन करना। महाशिवरात्रि के दिन केवल भगवान शिव को दूध अर्पित करें, दूध का सेवन ना करें। आप पंचामृत में दूध का सेवन कर सकते हैं, चाय कॉफी पीते समय दूध का सेवन कर सकते हैं, दही का भी सेवन कर सकते हैं, लेकिन दूध का सेवन भूलकर भी ना करें। दोस्तों, भगवान शिव ने अपने मस्तक पर चंद्रदेव को धारण किया हुआ है, इसलिए उन्हें चंद्रशेखर भी कहा जाता है।
आज के दिन भगवान शिव को अगर सफेद रंग के मिष्ठान का आप भोग लगाकर उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करेंगे तो इससे आपको भगवान शिव के साथ ही चंद्रदेव की कृपा प्राप्त होगी। कुंडली में चंद्रदेव की स्थिति मजबूत होगी। चंद्रदेव की कृपा से पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे और पारिवारिक रिश्तों में सुधार आएगा।
दोस्तों, महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव माँ पार्वती को अत्यधिक प्रिय है, क्योंकि इस दिन भगवान शिव माँ पार्वती का विवाह हुआ था और इस बार की महाशिवरात्रि तो कई वर्षों बाद दिव्य दुर्लभ संयोग में आ रही है। इस महाशिवरात्रि पर प्रदोष व्रत भी है। प्रदोष भी भगवान शिव माँ पार्वती को समर्पित है और यह भगवान शिव माँ पार्वती का प्रिय दिन है, इसलिए इस बार महाशिवरात्रि और प्रदोष व्रत एक साथ होने से इसका महत्व कई लाख गुना अधिक बढ़ गया है। साथ ही इस दिन बाशी योग, सुनफा योग, शंख योग और स्वास्थ्य योग के साथ ही त्रिगही योग संयोग भी एक साथ बन रहा है। ग्रहों की यह दुर्लभ स्थिति बहुत ही खास लाभकारी होगी। ग्रहों के इन दिव्य दुर्लभ संयोग में इस महाशिवरात्रि पर अगर आप यह एक चीज खा लेते हैं तो इससे भगवान शिव माँ पार्वती का आशीर्वाद पूरे साल आपके ऊपर बना रहेगा, सभी कष्ट दूर होंगे।
आज के पावन दिन इनमें से किसी एक चीज को ग्रहण करने मात्र से ही भगवान शिव के साथ ही पूरे शिव परिवार की कृपा भी प्राप्त होगी और मनचाहा वरदान मिलेगा। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe, जय शिव शंकर।